वेल, जो सवाल पूछा गया था मल्लिका रानी से वही सवाल Sumedh से भी पूछा गया, लेकिन यहाँ पर हमारे मिस्टर फिलोसफर ने किसी को अट्रैक्ट करने के बारे में बड़ी ही डीपली बात करते हुए इस सवाल का जवाब भी दे डाला, जहाँ पर Sumedh से मल्लिका की तरह ही पूछा गया था कि Sumedh, अगर आपका अटेंशन किसी को ग्रैब करना हो तो वो ऐसा क्या कुछ करे जिससे आप उसकी तरफ देखें, उसे अटेंशन दें। तो यहाँ पर Sumedh ने कहा, ये बात करना थोड़ा सा मुश्किल है, अगर मैं बता दूंगा कि मेरा अटेंशन ग्रैब, अगर मैं बता दूं कि कोई पर्पल कैप पहना हुआ होना चाहिए और उसमें ये ये सारी खूबियां होनी चाहिए, तो वो अटेंशन ग्रैब करना नहीं हुआ, वो तो प्री प्लान्ड हुआ। क्योंकि मैं यहाँ पर किसी को ऐसे भी देख सकता हूँ जिससे मैं अट्रैक्ट नहीं हूँ, लेकिन अगर मेरे विश के अकॉर्डिंग कोई रेंडमली कुछ ऐसा करता है तो I think so कि मेरे साथ में उसका बॉन्ड, उसका कनेक्शन, उसका अटेंशन ज़रूर होगा। And I think so what we does right attracts me, यानी कि कोई भी सही काम करता है तो वो मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे सेवरल लोग हैं यहाँ पर इंडस्ट्री में और सीनियर भी लोग हैं जिनके साथ मैं काम कर चुका हूँ और मैं दिल से उनसे इंस्पायर हुआ हूँ। मेरे दिल में उनके लिए एक अलग ही जगह बन जाती है जो लोग मुझे इंस्पायर करते हैं या अट्रैक्ट करते हैं। तो अच्छे काम कीजिए और कुछ ऐसा कीजिए जिससे लोग आपकी तरफ अपने आप अट्रैक्ट हो, ना कि आपको किसी को अट्रैक्ट करने की ज़रूरत पड़े। और वैसे भी किसी को पसंद करना ये सिर्फ अट्रैक्शन की बात नहीं होती, it takes lots of thing to build a pure and a beautiful relationship. Attraction is just a little bit of thing, but उसके आगे की जो फीलिंग है वो आप किसी से ज़बरदस्ती डेवलप नहीं कर सकते, वो तो खुद ब खुद नेचुरल होती है। वेल, Sumedh, कहने को तो आपकी एक भी गर्लफ्रेंड है नहीं, लेकिन आपको लव लाइफ के बारे में इतना ज़्यादा पता है, इसे सुनकर हमें तो ऐसा लगता है कि मानो इस शो को ख़त्म होने के बाद आप कमिटेड रिलेशनशिप में ज़रूर आ ही जाएंगे। वेल, अगर ऐसा होता है तो आपको क्या लगता है कि Sumedh क्या मल्लिका को ही ये मौका देंगे या फिर इंडस्ट्री के बाहर से किसी और के साथ में वो अपनी लव लाइफ एंजॉय करना चाहेंगे? अपनी अपनी राय कमेंट ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।